किसान के बेटा जो है कांस्य पदक जीत करके पूरी दुनिया में नाम रोशन किए, कह सकते हैं?
जी सर, जी सर, जी सर।
हैं? अच्छा, कितने पदक जीते हैं वो?
वो 3 पदक जीता है सर।
तीन पदक जीते हैं। आ, अच्छा ये बताइए, आपको कभी लगता था कि हमारा जो भतीजा है इस तरीके से पूरी दुनिया में नाम रोशन करेगा?
जी, दूर दूर तक की उम्मीद नहीं था सर।
अच्छा।
खाली ये था सर कि खेलवा बढ़िया करता है, हो सकता है कि जीते कहीं।
अच्छा। बिहार के जहानाबाद के रहने वाले गजेंद्र कुमार जर्मनी के बर्लिन में प्रतिस्पर्धा खेल में कांस्य पदक जीते हैं और ये पदक जीत करके जहानाबाद ही नहीं बल्कि पूरे बिहार और पूरे देश का नाम पूरी दुनिया में रोशन किए हैं। अभी हमारे साथ उनके परिवार वाले हैं और हम उनके घर पर आए हुए हैं। देखिए उनके चाचा जी हैं और दादाजी, ये सभी लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं और ये हमारे साथ उनके परिवार वाले हैं।
अच्छा।
सबसे पहले आपको बहुत बहुत स्वागत है और बहुत बहुत बधाई कि दुनिया में नाम रोशन किए हैं।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद सर और शुक्रिया सर।
इधर से आइए। हाँ, क्या नाम हुआ आपका?
हमारा नाम मुनेश प्रसाद हुआ।
वहाँ देख के बोलिए।
हाँ, हमारा नाम मुनेश प्रसाद हुआ, ग्राम डहरपुर, थाना पोस्ट घोसी।
हाँ। हाँ हाँ। अच्छा, आपके बेटा जो हैं खेल स्पर्धा में कांस्य पदक जीत करके पूरी दुनिया में नाम रोशन किए हैं।
सर मुख्य रूप से मेरा वो भतीजा है।
अच्छा, भतीजा है तो बेटा ही लगे ना।
जी हाँ, वो गांव में ही रह करके सीखा, पढ़ा, पढ़ा।
अच्छा। हाँ हाँ।
बाद में उसको देखा गया, लेकिन मैं जाता था, पर फील्ड है यहाँ पर पीछे में, माने चौदह एकड़ का फील्ड है, तो फील्ड में जाता था, सब लेकिन क्रिकेट खेले में एक तरफ वो एक तरफ, और सबको उस ओकरे गोधा मानता था।
हाँ हाँ हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ।
और फिर धीरे धीरे करके खेल में रुचि हुआ तो पटना गए, तो पटने उनके पिताजी रहते थे, तो वो वहाँ पर जो है संदीप बाबू के वो है कोच 2017 से वहाँ से खेल सीखना हुआ।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
पूरे हिंदुस्तान के हर जगह, चंडीगढ़ हो, हिमाचल हो, अरुणाचल हो या पाटलिपुत्रा पटना हो, सभी जगह में पहला स्थान लाया।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
और पहला 2017 से लेकर 2023 तक मैंने बिहार से कोई खिलाड़ी चयनित नहीं हुआ था बर्लिन के लिए।
अच्छा।
तो 2023 में गजेंद्र को यहाँ से चयनित हुआ और बर्लिन के लिए खेलने के लिए गया।
हाँ, लेकिन गजेंद्र हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा।
और ऐसे मुख्य रूप से वो दिव्यांग है सर।
हाँ। अच्छा, दिव्यांग है।
हाँ, और ऐसे लोग देहात में या शहर में कहीं होता है कि दिव्यांग है, एकरा से कोई चीज होती है, अंधरा लंगड़ा से रे, ऐसे लोग बोलते हैं।
हाँ। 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 <laughs> हाँ।
लेकिन वो अपने शारीरिक मेहनत के बल पर उन्होंने अपना परचम लहराया और हम लोग को खुशी है।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
ऐसे गांव पर भी आता था तो डहरपुर से लखावर नगीना बाबू के पंप, नगीना बाबू पंप से भोला बीघा गांव, और भोला बीघा गांव से डहरपुर, जिसका दूरी करीब करीब पच्चीस छब्बीस किलोमीटर होता है।
हाँ। हाँ। अच्छा।
सुबह में हम साइकिल से रहते थे और वो दौड़ता था।
हाँ। साइकिल से आप रहते थे और दौड़ते थे?
जी आ, हाँ, भोर में डरते थे, भोर में डर न है, उधर नगीना बाबू के पंप यहाँ से सर नौ किलोमीटर।
हाँ। हाँ। पच्चीस किलोमीटर तक दौड़ते थे?
जी नहीं, यहाँ से दौड़ के नगीना बाबू के पंप पर जाते थे नौ किलोमीटर, और वहाँ से फिर नौ किलोमीटर आते थे, आ फिर भोला बीघा गांव जाते थे, यहाँ से पाँच किलोमीटर है, और फिर पाँच किलोमीटर इधर से लौट के आता था।
हाँ। हाँ। अठारह किलोमीटर। अच्छा। हाँ, आप साइकिल से आप रहते थे?
हम साइकिल से डर से रहते थे कि मैंने कुत्ता है, बिलाई है, सियार है भोर में, तो उसके लिए।
हाँ हाँ, बताइए। ये रोज जब तक यहाँ गांव में रहते थे?
हाँ, यहाँ तीन चार दिन रहा।
को जाना पड़ता था।
बताइए, देखिए कितना उन्होंने मेहनत किया है। हमारे साथ उनके दोस्त हैं, अ, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम शंकर कुमार हुआ सर।
अच्छा, उनके साथ आप भी खेले कूदे हैं?
जी खेले कूदे हैं।
क्या क्या खेले हैं उनके साथ, कौन कौन सा खेल?
क्रि क्रिकेट खेले हैं फुटबॉल वॉलीबॉल खेले हैं और कुछ नहीं खेले।
हाँ। हाँ, इधर लाइए। हाँ, खेलने में कैसे थे वो?
बहुत बढ़िया था।
अच्छा, आप उनके साथ नहीं गए, चयनित हुआ तो?
वो तो किस्मत की बात है सर।
अच्छा, किस्मत की बात है। आप भी चाहते थे कि हम भी सिलेक्शन हो, हमको भी हो जाए सिलेक्शन।
हाँ। जी।
अच्छा, आप अभी क्या करते हैं,
अभी तो पढ़ाई लिखाई चल रहा है सर।
क्या चीज़ की तैयारी करते हैं?
ट्वेल्थ फाइनल बीए में एडमिशन लिया।
अच्छा, बीए में एडमिशन लिए हैं।
जी।
अच्छा, वो बताइए कि वो खेल के अलावा भी और चीज़ कुछ किसी चीज़ की तैयारी करते थे क्या?
खेल के अलावा उसका कहीं रुचि नहीं था सर।
अच्छा,
और ये था कि मैंने एगो होता है ना हाथ में कि लफुआ टाइप का है, लफंगा टाइप का है, हमारे के यहाँ ऐसा नहीं है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, हाँ।
और उसका बड़ा भाई भी है तो बिल्कुल नहीं, वो पटने में रहा, पटना पढ़ा।
आप लोग आप लोग क्या करते हैं आप लोग?
हमारा सर मुख्य रूप से हम कृषि से रिलेटेड हैं।
हाँ, अरे किसान हैं आप, यानी कि कहा जाए तो किसान के बेटा जो है कांस्य पदक जीत करके पूरी दुनिया में नाम रोशन किए, कह सकते हैं, हैं?
जी हाँ। जी सर, जी सर, जी सर।
अच्छा, कितने पदक जीते हैं वो?
वो 3 पदक जीता है सर।
तीन पदक जीते हैं।
जी।
सोचिए कि एक किसान के बेटा गांव में रह करके तीन पदक जीते हैं। हालांकि गांव में कुछ ही दिन रहे, लेकिन तैयारी करने के लिए वो पटना चले गए थे। हमारे साथ उनके दादाजी हैं, इन लोगों से बातचीत करते हैं कि इन लोगों की क्या कहना है। हालांकि गांव का माहौल ही कुछ और, और है जब वो कांस्य पदक जीत करके यहाँ पर आए हैं। क्या नाम हुआ आपका?
जी महेश प्रसाद।
महेश प्रसाद। ये बताइए, खुशी है?
जी बहुत खुश हैं।
अच्छा, कभी सोचे थे कि हमारे घर के कोई बेटा इस तरीके से नाम रोशन करेगा?
जी नहीं ये तो नहीं सोचे थे लेकिन ओकर रुचि देख करके ओकरा फिर मतलब कि भेजल गेलै आओ का कि एकरा खेल में रुचि ज़्यादा है पढ़ने में कम है तो खेले में ओकरा रख देल गेलै गरीब परिवार हलै और पूरा पैसा भी नहीं हलै लेकिन गरीब होते हुए इतना मतलब कि आगे बढ़ना खुशी की बात तो है ही है।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, आप लोग कभी ये सोचे थे कि कोई गरीब का बेटा खेल कूद में भी कुछ हो सकता है, ये सब कभी समझे थे आप लोग?
जी नहीं इतना जी आगे बढ़े के
ना तो आगे
आप लोग तो बोलते हो कि खेल का खेल के क्या कर लेगा।
जी अथी नहीं है। हाँ हियाँ जी गाँवा में सब कहबे करल कि एकरा पढ़े लिखे के तो ई खेल
हाँ।
खेल में
खेल में समय बितावा है।
हाँ।
जे विकलांग है तो नौकरी होता पढ़े लिखे से लेकिन वो खेले में ओकरा भाग जग गया
हाँ। हाँ।
चॉइस हो गया
हाँ?
चॉइस हो।
खेल में खेले में उसका चॉइस हो गया।
क्या बोल रहे हैं? अच्छा, खेले में ज्यादा चॉइस था।
चॉइस था ये लेकर के लइकन के साथ में वो सत्संग में रह करके आओ मैंने कि अपना फील्ड में जा करके आओ सबसे।
हाँ। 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 अच्छा, आप लोग को लगता था कि हमारा जो बेटा है, पोता है, वो खेल करके कुछ कर सकता है, ऐसा कभी लगता था?
जी नहीं ये तो असंभव था सर कि हमारा बेटा या पोता जाएगा आगे बाकी भाग किस्मत उसका देखिए कि वो भगवान उसको पहुँचा दे आगे।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
अच्छा, खुशी है?
और क्या? खुशी के बात है ये है, सुन करके तो खुशी है ये है सर।
हैं? <laughs> बहुत खुश हैं।
खुश हैं सर।
पूरा गाँव घर सब
अच्छा, वो कौन है वो?
दादाजी ये भी हैं।
अच्छा, वो भी दादाजी हैं।
हाँ।
उनको मालूम है कि हमारा पोता जो है कांस्य पदक जीत करके आया है?
जी हाँ,
हैं?
मालूम है कान से
मालूम तो है कि जीत के आए हैं, बाकी वो अब कान कान से कम सुनते हैं।
कान से कम सुनते हैं सर।
कान से कम सुनते हैं, लेकिन मालूम है कि हमारा जो पोता है पूरी
जी।
हाँ ये मालूम।
दुनिया में नाम रोशन किया है।
दुनिया में राम रोशन करके और फ़ील्ड में टहल रहा है।
आ, क्या बात है। देखिए गांव का माहौल ही कुछ और है और है। तो, आ, अच्छा ये बताइए, आपको कभी लगता था कि हमारा जो भतीजा है इस तरीके से पूरी दुनिया में नाम रोशन करेगा?
जी दूर दूर तक की उम्मीद नहीं था सर।
अच्छा।
खाली ये था सर कि खेलवा बढ़िया करता है, हो सकता है कि जीते कहीं, तो इसको कहते कि तू खेलो जो होगा जो देखा जाएगा।
अच्छा।
जब जीवित रहेंगे जब तक तुमको किसी तरह की दिक्कत नहीं होगा।
हाँ। अच्छा।
हम लोग के मरोपरांत तुमको क्या होगा मुझे मालूम है।
हम्म। देखिए, तो ये हमारे साथ गजेंद्र के परिवार वाले थे, चाचा थे और दादाजी थे। इन सभी लोगों से बातचीत हुई। आगे हम लोग गजेंद्र को भी दिखलाने का प्रयास करेंगे कि कैसे उन्होंने बर्लिन में कांस्य पदक जीता। उनसे भी बातचीत करेंगे। उनसे बातचीत करने के दौरान आप लोग देखेंगे कि कैसे कैसे वो संघर्ष किए। हालांकि उनके परिवार वाले से ये बातचीत हम कर रहे थे। आपको क्या कुछ कहना है आप अपना प्रतिक्रिया दे सकते हैं, लेकिन इन लोगों की कभी उम्मीद नहीं थी कि हमारा जो बेटा है, हमारा बेटा विकलांग है और वो पूरी दुनिया में नाम रोशन करेगा और एक ही बार में तीन-तीन पदक हमारे देश के लिए जीत करके आएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देख रहे थे CKTV India news, chitranjan kushwaha के साथ। नमस्कार, जय हिंद।